Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम बनाएंगे ठेले वाली ragda chaat, घर पर ही बनाकर तैयार करेंगे बड़े ही आसान तरीके से। कहीं पर इसे ragda chaat बोलते हैं तो कहीं कहीं पर इसे matar ki chaat भी बोलते हैं। और इस चाट को आप घर पर ही बिल्कुल आसान तरीके से बनाकर तैयार कर सकते हो। बहुत ही ये जल्दी बन जाता है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। बहुत ही चटपटी ये चाट बनती है। और यहाँ पर आपको देखकर ही पता चल रहा होगा बिल्कुल ये मार्केट स्टाइल चाट बनी है। तो बिल्कुल ऐसे ही आप घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। और मैं आपको याद दिला दूं कि अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें हर रोज़ इसी तरह से नई नई रेसिपी के लिए। तो आइए इस चटपटी सी चाट को बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने मटर को भिगा दिया। मटर अच्छे से फूल गई है और इस मटर को हमने भिगा कर रख दिया था। मुझे बनाने का टाइम नहीं मिला तो एक दिन के लिए मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था। तो ये मटर थोड़ी सी अंकुरित होना शुरू हो गई है। तो मैं इसी से इस चाट को बनाऊंगी। तो यहाँ पर मटर को अंकुरित करना कोई ज़रूरी नहीं है। तो इस तरह से मटर को भिगा देना है रात भर के लिए। इसके बाद इसका पानी निकाल कर हम इसे कुकर में डाल देंगे और इसके बाद हम इसमें आलू डालेंगे। तो यहाँ पर हमने आलू को छील लिया है, तीन आलू हमने लिया है और आलू को अच्छे से छील लेना है। आप चाहो तो इसे कट कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर आलूओं को साबुत ही ऐड करूँगी। और इसके बाद इसमें आपको थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड कर देना है, आधा चम्मच। और आधा चम्मच इसमें हम नमक ऐड कर देंगे, बाकी का नमक हम बाद में ऐड करेंगे, थोड़ा सा ही नमक ऐड करना है। और इसके बाद इसमें हम पानी डाल देंगे, एक से डेढ़ गिलास इसमें आपको पानी डाल देना है। और अब इसका ढक्कन लगाकर इसमें आपको मीडियम फ्लेम पर पाँच सीटी लगा लेना है, क्योंकि मटर जो है उसे पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इसलिए आपको मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच सीटी लगा लेना है। और इसका प्रेशर जो है अपने आप ही ख़त्म होने देना है। तो मैं इसे गैस पर चढ़ा देती हूँ और इसमें मैं मीडियम फ्लेम पर पाँच सीटी आने देती हूँ। तो जब तक इसमें सीटी आ रही है, मटर और आलू पक रही है, तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक पैन चढ़ा दिया है गैस पर और इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। तो साबुत धनिया एक बड़ा चम्मच, ये चम्मच बड़ा है, अगर आप खाना मतलब जिससे डेली खाना वगैरह खाते हो वो चम्मच लिए तो दो चम्मच इसमें धनिया ऐड कीजिएगा और एक चम्मच जीरा और मिर्ची। यहाँ पर आप जितना तीखा खाते हो उस हिसाब से ऐड करिएगा। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा मिर्ची का यूज किया है क्योंकि मैं इसे बिल्कुल तीखा चटपटा चाट बनाने वाली हूँ। आप चाहो तो मिर्ची यहाँ पर कम कर सकते हो। और इन सभी चीज़ों को हम कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे लो फ्लेम पर। और अगर आप इस तरह से मसाले को भूनना नहीं चाहते हैं साबुत मसाले को, तो आप सभी चीज़ों का पाउडर भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मिर्ची को आप मतलब चिली फ्लेक्स ले सकते हैं, मिर्ची का पाउडर नहीं ले सकते हैं क्योंकि वो देखने में फिर अच्छा नहीं लगेगा।
तो यहाँ पर हमने सारे मसाले को भून लिया है और इसका हमने पाउडर बना लिया है। तो थोड़ा सा हमने इसे दरदरा ही रखा है, ये देखिए, ताकि चाट के ऊपर ये देखने में थोड़ा सा अच्छा लगे मिर्ची वगैरह। तो हमारे मसाले जो हैं बिल्कुल अच्छे तैयार हो गए हैं। देखने से आपको पता चल रहा होगा बहुत ही अच्छे से मसाला तैयार हुआ है, बहुत ही चटपटा बना है। और अगर मसाला ज़्यादा हो गया है तो इसे आप रख दीजिए, एक से दो चम्मच मसाला बच जाए तो आप किसी भी सब्ज़ी में इसे यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने मटर और आलू को भी अच्छे से पका लिया है, इसका प्रेशर भी ख़त्म हो गया है। ये देखिए, इसका ढक्कन खोलेंगे और इसकी जो आलू है उसे हम बाहर निकाल लेंगे। तो इस तरह से मटर को साइड में करते हुए आलू को हम निकाल लेंगे। तो एक प्लेट में आलू को रख लेना है और यहाँ पर आप मटर को चेक भी कर सकते हैं मटर पकी है कि नहीं। तो यहाँ पर मटर जो है बहुत ही अच्छे से पकी है, बिल्कुल छूते ही है मैश हो जा रही है। तो बिल्कुल ऐसे ही मटर को पकाना है आपको। और यहाँ पर मैं सारी आलूओं को बाहर निकाल लेती हूँ। अगर यहाँ पर मटर अच्छे से नहीं पकी है तो आप मटर में एक से दो सीटी और लगा सकते हो। और आलू को ऐसे मैश कर लेना है। तो यहाँ पर आलू जो है गर्म है तो आसानी से ये मैश हो जा रही है। तो आलू को साइड में करेंगे और गैस पर हम एक बर्तन चढ़ाएंगे। तो बर्तन को गर्म होने देंगे और इसमें हम उबली हुई मटर डाल देंगे। इसमें आपको ऑयल वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, डायरेक्ट आपको मटर डाल देना है। और यहाँ पर हमने जो मसाला तैयार किया था इसे भी ऐड कर देंगे। अगर आपने मसाला का पाउडर यानी कि धनिया जीरे का पाउडर और चिली फ्लेक्स लिया है तो पहले आप कढ़ाई में उसे हल्का सा रोस्ट कर लीजिए बिना ऑयल के, तब इसमें आप मटर डालिएगा। हमने पहले से ही मसाले को रोस्ट किया है, इसलिए मैं मसाले को बाद में यूज कर रही हूँ। अच्छे से मिला देंगे सारी चीज़ों को। इसमें हम काला नमक डालेंगे तो चाट में काला नमक का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो काला नमक ज़रूर डालें। और यहाँ पर मैं इमली का पल्प ऐड कर रही हूँ, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट, बिल्कुल खट्टा मीठा, बिल्कुल मार्केट वाला टेस्ट आता है। तो इमली का पल्प इसमें ज़रूर ऐड करिएगा। अच्छे से मिला देंगे। इसके बाद हम मैश की हुई आलू डालेंगे जो हमने मैश करके रखा था। सारी आलू को इसमें डाल देना है और आलू को भी अच्छे से मिला देंगे। बहुत ही टेस्टी ये चाट बनती है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। और बिना ऑयल के ये बन जाता है। इसमें हमने पानी डाल दिया एक गिलास, थोड़ा सा पानी इसमें हम और डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें एक उबाल आने देंगे और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे ताकि इसमें जल्दी से उबाल आना शुरू हो जाए। तो इसमें उबाल आना शुरू हो गया है। बस इसे हम थोड़ी देर के लिए, एक से डेढ़ मिनट के लिए और पकाएंगे, ज़्यादा इसे नहीं पकाना है क्योंकि सारी चीज़ें जो हैं पकी हुई हैं।
तो हमने इसे पका लिया है। आपको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि आलू हमने इसमें मैश करके ऐड किया है और मटर भी इसमें डाला है। तो मतलब ये दोनों ही चीज़ें ग्रेवी को थिक करती हैं, तो इसलिए इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। ये ठंडा होने के बाद और भी थिक हो जाता है। तो यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया। अब इसे हम सर्व करेंगे। ये देखिए इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं, बिल्कुल ऐसे ही आपको पकाना है। तो अब मैं इसे सर्व करूँगी और यहाँ पर मैं पूरी ही चाट को सर्व करने वाली हूँ। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसे बाद में खाऊंगी तो यहाँ पर मटर को साइड में कर दीजिएगा, यानी कि इस मिक्सचर को साइड में रख दीजिएगा। जितना आपको खाना है उतना ही आप बर्तन में निकालिएगा। तो यहाँ पर मैं पूरा ही सर्व करने वाली हूँ, इसलिए हमने पूरा ही निकाल लिया। कढ़ाई गर्म है इसलिए कढ़ाई में हम इसे नहीं रेडी करेंगे। और इसके बाद हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक बड़े साइज़ का प्याज कट करके ऐड कर दिया है। इसके बाद इसमें हम टमाटर ऐड कर देंगे। और अब इसमें हम हरी मिर्ची ऐड करेंगे। तो ज़्यादा हरी मिर्च नहीं ऐड करना है क्योंकि हमने इसमें तीखी वाली सूखी लाल मिर्ची ऐड किया है। और चाट मसाला, क्योंकि ये चाट है तो चाट मसाला इसमें बहुत ही ज़रूरी है। और नींबू का रस इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से सभी चीज़ों को मिला देंगे। आप चाहो तो यहाँ पर मूली भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मैं मूली बाद में ऐड करूँगी। तो यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं और अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो मैं आपको अभी प्लेट में सर्व करके दिखा रही हूँ और इसके बाद मैं आपको पत्तल में सर्व करके भी दिखाऊंगी, बिल्कुल मार्केट स्टाइल। और हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मैं हर रोज़ इसी तरह से नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ, तो हर रोज़ नई नई रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो यहाँ पर हमने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और कद्दूकस की हुई मूली ऐड किया है। मूली इसमें ज़रूर ऐड करें, इससे ही बाज़ार वाला बिल्कुल लुक आता है। इसके बाद इसमें हरी चटनी ऐड करेंगे और इसके बाद इसमें हम लाल चटनी ऐड करेंगे, जिससे बिल्कुल मार्केट स्टाइल वाला लुक आएगा और खाने में देखने में बहुत ही अच्छी लगती है। तो एक बार इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा। आप चाहो तो इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला और स्प्रिंकल कर सकते हो। ये देखिए इस तरह से। और अब मैं आपको इसे पत्तल में सर्व करके दिखाती हूँ। तो इस तरह से आप चाहो तो पत्तल में सर्व कीजिए या फिर प्लेट में सर्व कर लीजिए। पत्तल में सर्व करने से बिल्कुल मार्केट स्टाइल लगता है, देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। ये देखिए प्याज हमने ऐड किया है, थोड़े से टमाटर और थोड़े से हरी मिर्ची और इसके बाद हरी चटनी और लाल चटनी ऐड करेंगे।
और इसके बाद इसमें हम कद्दूकस की हुई मूली ऐड करेंगे, जिससे देखने में बिल्कुल मार्केट स्टाइल ठेले वाला ही लुक आएगा। ये देखिए, थोड़ा सा हमने चाट मसाला ऐड कर दिया ऊपर से। और देखने से आपको पता चल रहा है कितना चटपटा, कितना टेस्टी ये चाट बना हुआ है। तो एक बार आप इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। बहुत ही आसानी से बन जाता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बहुत ही कम मेहनत में बहुत ही टेस्टी चाट बनकर हमारी तैयार हो गई है। अपना कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।